नमस्कार दोस्तों, मैं अर्जुन वशिष्ठ आपका <clears throat> लर्निंग विद AAA में स्वागत करता हूँ। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे, मन लगाकर पढ़ाई कर रहे होंगे। अब हम अपने इसी क्रम को आगे बढ़ाते हुए आज संविधान के सभी भाग पढ़ेंगे। आज सभी भाग को जानने के बाद फिर रोज एक भाग को विस्तार पूर्वक समझेंगे, सीखेंगे और क्लास में ही याद करेंगे। ठीक है, अब हम चलते हैं आज के संविधान के भाग देखते हैं, कितने भाग हैं, कितने अनुच्छेद हैं, सभी की जानकारी आज हम लेंगे। ठीक है, आइए चलते हैं। हमारा टॉपिक है भारतीय संविधान के भाग। ठीक है, तो अब हम आज भाग पढ़ते हैं, जो कि शुरुआत होगी भाग एक से। ठीक है, संविधान के भाग एक में क्या दिया गया है उसको जानने का प्रयास करते हैं, देखते हैं। भाग एक में है संघ और उसके राज्य क्षेत्र। भाग एक में संघ और उसके राज्य क्षेत्र हैं। ठीक है, जो कि अनुच्छेद एक से चार के बीच में हमें पढ़ने हैं। ठीक है, अब आपने देखा होगा कि हमने अनुसूची पढ़ी थी। अनुसूची एक में भी संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में ही चर्चा की गई थी, और भाग एक में भी संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में चर्चा की गई है, और अनुच्छेद एक में भी संघ और उसके राज्य क्षेत्र के बारे में ही चर्चा की गई। ठीक है, अब देखते हैं भाग दो। भाग दो, भाग दो हमारा नागरिकता से संबंधित है। ठीक है, इस, इसमें हम नागरिकता के बारे में पढ़ेंगे,
क्या
जो कि अनुच्छेद ये चार से खत्म होता है तो ये पाँच से शुरू होगा और अनुच्छेद ग्यारह तक पढ़ना होगा। ठीक है, <clears throat> भाग एक पढ़ने के बाद हम भाग दो पढ़ेंगे, जो कि नागरिकता से संबंधित होगा, पूरा डिटेल में पढ़ाया जाएगा। ठीक है, अब देखते हैं भाग तीन। भाग तीन, भाग तीन में हमारे क्या है? भाग तीन में है हमारे मौलिक अधिकार। ठीक है, मौलिक अधिकार, इनको भी हम डिटेल में पढ़ेंगे। आज इनका सबका इंट्रोडक्शन हो रहा है, जो कि हमारे अनुच्छेद 12 से 35 तक हमको पढ़ना है। ठीक है, भाग एक, भाग दो, भाग तीन। अब चलते हैं हम भाग चार की ओर। भाग चार में हमारा क्या है वो देखते हैं। भाग चार, इसके अंदर है हमारे राज्य के राज्य के नीति निदेशक तत्व। ठीक है, भाग चार में हमारा क्या है? भाग चार में हमारे राज्य के नीति निदेशक तत्व है, जो कि हमें अनुच्छेद 36 से इक्यावन तक पढ़ने हैं। ठीक है, भाग चार हो गए। अब एक आता है भाग चार के, उसके बारे में देखते हैं। भाग चार के, भाग चार अलग है और भाग चार के अलग है। इसके अंदर हम क्या देखते हैं? मौलिक कर्तव्य, मौलिक अधिकार अलग है, मौलिक कर्तव्य अलग है। इसको भी हम आगे डिटेल में जानेंगे। ठीक है, ये अनुच्छेद कहाँ तक हो गए थे? इक्यावन तक। आगे इसमें कहाँ तक अनुच्छेद आता है? इसमें आता है सिर्फ इक्यावन के। ठीक है, भाग चार हमने पूरे पढ़ लिए हैं। अब हम एक बार इनको रिवाइज कर लेते हैं। ठीक है, भाग एक, भाग एक इंपॉर्टेंट है, अनुसूची एक इंपॉर्टेंट है और अनुच्छेद एक, तीनों में सेम बात है। भाग एक में संघ और उसके राज्य क्षेत्र, जो कि हमें अनुच्छेद एक से चार तक पढ़ने हैं। ठीक है, फिर हमने पढ़ा भाग दो। भाग दो में हमें नागरिकता पढ़नी है, जो कि अनुच्छेद पाँच से ग्यारह तक हमें पढ़नी है। ठीक है, भाग तीन, भाग तीन, भाग तीन के बारे में मैंने आपको कल बताया था कि मौलिक अधिकार हमने कहाँ से लिए हैं। मौलिक अधिकार हमने अमेरिका से लिए गए हैं। ठीक है, अब आगे देखते हैं, ये अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक हमें पढ़ने हैं। फिर आती है भाग चार की बात। भाग चार राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ठीक है, ये कहाँ से कहाँ तक पढ़ने हैं हमें? छत्तीस से इक्यावन तक पढ़ने हैं। और राज्य के नीति निर्देशक तत्व हमने कहाँ से लिए हैं, ये आपको पता होगा, मैंने कल आपको बताया था, ये हमने आयरलैंड से लिए हैं। ठीक है, अब आता है भाग चार के।
भाग चार क्या है, इसमें हमको क्या पढ़ना है? मौलिक कर्तव्य, जो कि अनुच्छेद इक्यावन क्या में हमको पढ़ना है। इन चारों का ग्रुप बना के आप याद कर सकते हैं। कैसे? भाग एक संघ और उसके राज्य क्षेत्र, भाग दो नागरिकता, भाग तीन में मौलिक अधिकार, भाग चार में राज्य के नीति निर्देशक तत्व, और भाग चार क्या में हमने आपको क्या बताया था? मौलिक कर्तव्य। ठीक है, और मौलिक कर्तव्य हमारे कहाँ से लिए गए हैं, ये मैंने आपको कल बताया था। मौलिक कर्तव्य हमारे रूस से लिए गए हैं। ठीक है, अब हम आगे देखते हैं। एक दो तीन चार, चार के हमने पढ़ लिया। अब हम देखते हैं भाग पाँच में क्या है। ठीक है, भाग पाँच, भाग पाँच में हम देखते हैं क्या है। भाग पाँच में जो है संघ के बारे में बताया गया है। संघ मतलब केंद्र सरकार, यानी कि राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा, इन सभी के बारे में। तो भाग पाँच में क्या किसके बारे में बताया गया है? भाग पाँच के में संघ के बारे में बताया गया है। और हमारे अनुच्छेद कहाँ तक हो गए थे? इक्यावन क्या तक। तो अब हमारे अनुच्छेद कहाँ से शुरू होंगे? एक सौ बावन से। एक सौ बावन से। इक्यावन क्या पे हमने खत्म करा था। एक सौ बावन से लेके दो सौ, एक सौ बावन से लेके चलेगा आपका एक सौ, एक सौ बावन नहीं, सॉरी सर बच्चों गलती हो गई है। इक्यावन क्या पे खत्म करा था ना हमने, तो बावन से चलेगा, बावन से लेकर एक सौ इक्यावन तक ऐसे था ये। ठीक है, वो थोड़ी सी मिस्टेक हो गई थी, कोई बात नहीं। अनुच्छेद बावन से लेके अनुच्छेद एक सौ इक्यावन तक हमें संघ को पढ़ना है। ठीक है, अब भाग छः देखते हैं। भाग छः, भाग छः में हमें पढ़ना है, ऊपर संघ था, नीचे हमें राज्य के बारे में पढ़ना है। ठीक है, अनुच्छेद एक सौ इक्यावन तक हमने पढ़ लिया था। अब हम अनुच्छेद एक सौ बावन से लेके अनुच्छेद दो सौ सैंतीस तक हमें इसके अंदर पढ़ना है, भाग छः के अंदर। भाग पाँच में हमें संघ के बारे में पढ़ना है, भाग छः में हमें राज्य के बारे में पढ़ना है। ठीक है, अब बारी आती है भाग सात की। भाग सात, भाग सात को निरस्त कर दिया गया था। ठीक है, भाग सात को निरस्त कर दिया गया था कब? सातवें संविधान संशोधन, सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा। भाग सात को निरस्त कर दिया गया था सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा। इसे याद कैसे रखेंगे? स से सात और स से सातवें, स से सात और स से सातवें। क्यों? क्योंकि इसमें क्या था, जो पहले हमारे राज्य बटे हुए थे वो ए बी सी डी में बटे हुए थे, इसीलिए इसे निरस्त कर दिया गया, क्योंकि अब ये चीज़ चेंज हो चुकी है और अब राज्य पहली अनुसूची में हमारे चले गए हैं। ठीक है, अब देखते हैं भाग आठ। भाग आठ, भाग आठ हमारा जो है वो संघ राज्य क्षेत्र से संबंधित है। संघ राज्य क्षेत्र मतलब केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है। संघ राज्य क्षेत्र। भाग आठ हमारा संघ राज्य क्षेत्र केंद्र शासित प्रदेश से संबंधित है, जो कि अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से शुरू होता है। और आप कहोगे बीच का कहाँ गया? अनुच्छेद 238, अनुच्छेद 238 था यहाँ पे, ठीक है। और ये हमारा अनुच्छेद दो सौ उनतालीस से शुरू होकर दो सौ, ये चलता है आपका अनुच्छेद 242 तक, ठीक है। अब देखते हैं भाग पांच संघ से संबंधित है, इसमें हमारे राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, लोकसभा, राज्यसभा के बारे में बताया जाएगा, ठीक है। भाग छह राज्य संबंधित है, राज्यपाल, मुख्यमंत्री, विधानमंडल। भाग सात निरस्त कर दिया गया था सातवें संविधान संशोधन 1956 के द्वारा, ठीक है। और भाग आठ संघ राज्य क्षेत्र यानी कि केंद्र शासित प्रदेश के बारे में है, ठीक है। अब आगे देखते हैं, भाग आठ कंप्लीट हो गए। अब आते हैं हम भाग नौ की तरफ। भाग नौ में देखते हैं क्या है, ठीक है। भाग नौ हमें ग्रुप बना के पढ़ना है। भाग नौ, भाग नौ का पार्ट क और भाग नौ का ख, ठीक है। ये तीनों को हमें ग्रुप बना के ही हमें याद रखना है, ठीक है। भाग नौ में क्या है वो हम देखते हैं, ठीक है। भाग नौ में है पंचायत, ठीक है। भाग नौ, भाग नौ क्या है, भाग नौ ख है। भाग नौ में हमने क्या देखा? पंचायत। अब भाग नौ में, नौ क्या में देखते हैं, भाग नौ क्या में क्या है? हमारी नगर पालिकाएं, ठीक है। भाग नौ में है पंचायत, भाग नौ क्या में नगर पालिकाएं। अब देखते हैं भाग नौ ख है, इसमें है हमारी सहकारी समितियां, और ये तीनों हमारे अनुच्छेद दो के अंतर्गत आती हैं, तीनों ही, ठीक है।
अब
सबके अलग अलग डिवाइडेशन है, तिरालीस कैसे लेके सब कुछ कुछ पार्ट्स हैं, एक से पंद्रह पंद्रह, सोलह से बत्तीस, तैंतीस से पैंतालीस, इस तरीके से तीनों के तीनों अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के अंतर्गत आती हैं। अब देखते हैं भाग नौ हमारा जोड़ा गया था, तिहत्तरवां संविधान संशोधन था, इसको आप समझ जाते होंगे संविधान संशोधन, ठीक है। तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया था, ठीक है। भाग नौ क्या कब जोड़ा गया था? ये जोड़ा गया था
क्या
चौहत्तरवा संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे के द्वारा भाग नौ ख जोड़ा गया था।
वहाँ से हटा
अब नौ ख की बात करते हैं, नौ ख कब जोड़ा गया था? ये जोड़ा गया था सत्तानवेवा
क्लिक करके रखना पड़ेगा पहले तो
संविधान संशोधन, तिहत्तर उन्नीस सौ बानवे, चौहत्तर उन्नीस सौ बानवे और सत्तानवे में संविधान संशोधन दो हजार ग्यारह में जोड़ा
उस पर क्लिक करके रखना पड़ेगा ना।
यहाँ पे
गया था, ठीक है। एक बार मैं रिवाइज कर देता हूँ, भाग नौ, भाग नौ कै और भाग नौ ख।
कहाँ चल दी? आप चली पहले नहीं चाहिए वो मैं क्या था उसमें?
भाग नौ पंचायत तिहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया था। भाग नौ कै नगर पालिका से संबंधित है, चौहत्तरवां संविधान संशोधन उन्नीस सौ बानवे में जोड़ा गया था, ठीक है। और भाग नौ ख में सहकारी समितियां हैं जो सत्तानवे संविधान संशोधन 2011 में जोड़ा गया था, जो कि अनुच्छेद दो सौ तिरालीस के अंतर्गत ही पूरा आता है, ठीक है।
खत्म हो गया
अब हम आगे देखते हैं, अब हम पढ़ते हैं भाग दस। नौ तक हमने कंप्लीट कर लिए, अब भाग दस के बारे में देखते हैं, ठीक है। भाग दस, हमारा जो भाग दस है ये अनुसूचित जाति तथा जनजाति क्षेत्र से संबंधित है, ठीक है। भाग दस, भाग दस अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्र से संबंधित है। अब देखते हैं भाग ग्यारह। भाग दस हमने पढ़ लिया, भाग दस का अनुच्छेद लिख लेते हैं दो सौ चवालीस, क्योंकि दो सौ तिरालीस हमने पीछे नगर पालिका अनु भाग नौ में पढ़ लिया था, तो उसका अनुच्छेद कौन सा हो गया दो सौ चवालीस। अब भाग ग्यारह में देखते हैं क्या है। भाग ग्यारह हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट है, इसको अवश्य याद रखना है पेपर की दशा से भी, ठीक है। भाग ग्यारह में हमारा क्या है, संघ तथा राज्यों के मध्य संबंध, यानी कि संघ और राज्य के बीच में जो रिलेशन होगा उसके बारे में किस भाग में बताया गया है, वो है भाग ग्यारह के, भाग ग्यारह में बताया गया है, ठीक है। तो भाग ग्यारह में क्या है, संघ तथा राज्यों के मध्य संबंध, संघ तथा राज्यों के मध्य संबंध, ये मोस्ट इंपोर्टेंट है। भाग 11 संघ तथा राज्यों के मध्य संबंध, अनुच्छेद 244 हो गया था, 245 से दो सौ तिरसठ तक हमें इसके बारे में पढ़ना है। लेकिन इस भाग को मोस्ट इंपोर्टेंट कर लेना। केंद्र और राज्य के मध्य संबंध कौन से अनुच्छेद में है? भाग 11 में है। ठीक है, अब पढ़ते हैं भाग 12। भाग 10 में अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्र अनुच्छेद 244 और भाग 11 में संघ राज्य संघ राज्य राज्यों के मध्य संबंध अनुच्छेद 245 से दो सौ तिरसठ। ठीक है, अब चलते हैं भाग 12। भाग 12 में देखते हैं क्या है। भाग 12, भाग 12 में आता है हमारा वित्त संपत्ति संविदाएँ, वित्त वित्त संपत्ति संविदाएँ व वाद, जो कि अनुच्छेद दो सौ तिरसठ तक ऊपर आ गया था। यह शुरू होगा दो सौ चौसठ से तीन सौ क्या तक जाएगा। ठीक है, भाग 12 में क्या है? वित्त संपत्ति संविदाएँ व वाद, अनुच्छेद दो सौ चौसठ से तीन सौ क्या तक। ठीक है, अब चलते हैं भाग 13। भाग 13 में हमारा आता है, भाग 13 में हमारा आता है भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार। ठीक है, भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य तथा समागमन, समागमन। ठीक है, 300 क्या तक यहाँ आ गया था, अब ये कहां से कहां तक जाएगा? 301 से लेके 307 तक। ठीक है, व्यापार से संबंधित भाग 13 है। वित्त संपत्ति संविदा संबंधित भाग कौन सा है? भाग 12 है। और भाग 13 में क्या है? भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य तथा समागम, अनुच्छेद 301 से 307। ठीक है, भाग 10 कंप्लीट। भाग 10 में अनुसूचित जाति जनजाति क्षेत्र, भाग 11 इंपॉर्टेंट संघ राज्यों के बीच संबंध, भाग 12 वित्त संपत्ति संविदा विवाद दो सौ चौसठ से 300 क्या मोस्ट इंपोर्टेंट अनुच्छेद है, याद कर लेना। भाग तेरह, भाग 13 में भारत के राज्य क्षेत्र के भीतर व्यापार, वाणिज्य तथा समागम 301 से 307। भाग 13 कंप्लीट।
अब पढ़ते हैं भाग चौदह, चौदह से बाईस तक, ठीक है। तेरह हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, अब पढ़ते हैं भाग चौदह। और उम्मीद करता हूं भाग तेरह तक आपको कोई परेशानी भी नहीं आई होगी। भाग चौदह में क्या है? भाग चौदह में संघ तथा राज्यों के अधीन सेवाएं, संघ तथा राज्यों के अधीन सेवाएं, ठीक है, जो कि अनुच्छेद 307 तक हमने पढ़ लिए थे, अब ये 308 से 323 तक चलेगा। संघ तथा राज्यों के अधीन सेवाएं क्या होती है? यूपीएससी, वो सभी इसी के अंतर्गत आती हैं, ठीक है। और फिर इसका एक पार्ट आ जाता है भाग चौदह का क्या है, भाग चौदह क्या है, भाग चौदह क्या में क्या है? अधिकरण। ये जब मैं आपको भाग चौदह पढ़ाऊंगा इसके बारे में तब आपको पूरा डिटेल से बता दूंगा, ठीक है। इसमें कहाँ से कहाँ तक अनुच्छेद आते हैं? इसमें आ गया 323 और इसमें आएगा 323 क और 323 ख, ठीक है। 323 इसमें आता है भाग चौदह में, और भाग चौदह का ही पार्ट क में 323 क और 323 ख आता है, ठीक है। अब आगे देखते हैं भाग पंद्रह, और उम्मीद करता हूं बच्चों भाग पंद्रह आप सभी को भली भांति पता होगा, क्योंकि जो हमारी सबसे पहली क्लास थी वो भाग पंद्रह से ही संबंधित थी, जो कि हमने पहली वीडियो में पूरी डिटेल में बताया था। आशा करता हूं आप सभी के दिमाग में भाग पंद्रह क्लिक किया होगा कि भाग पंद्रह में हमने क्या पढ़ा था। भाग पंद्रह में हमने निर्वाचन के बारे में पूरी डिटेल में हमने वीडियो बना रखी है, आप उसे जाकर के देख सकते हैं। पूरे डिटेल के साथ निर्वाचन पढ़ाया हुआ है, एक भी टॉपिक उस क्लास से बाहर नहीं जाने वाला, एक नंबर वहां से आपका सौ प्रतिशत पक्का हो जाएगा, ठीक है। तो आप भाग पंद्रह को वहां से पढ़ें निर्वाचन। भाग पंद्रह हमने कंप्लीट करा दिया था पहली वीडियो में, लेकिन जब एक बार दोबारा से घूम कर आएंगे दोबारा फिर और अच्छे से आपको क्लास में ही याद करा देंगे भाग पंद्रह। भाग पंद्रह का अनुच्छेद आप सबको पता होगा जो मैंने आपको बताया था, अनुच्छेद 324 से तीन सौ उनतीस के, ठीक है। भाग पंद्रह आपके लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। अब पढ़ते हैं भाग सोलह, ठीक है। भाग पंद्रह में निर्वाचन आ गया, अब पढ़ते हैं भाग सोलह। भाग सोलह में क्या है? भाग सोलह में कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध दिए हुए हैं संविधान में।
कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध। ठीक है, भाग 16 में क्या दिया गया है? कुछ वर्गों के लिए विशेष उपबंध दिए गए हैं, जो कि अनुच्छेद 330 से लेकर 342 तक है। ठीक है, इसको भी हम जब भाग 16 पढ़ाएँगे तो ये भी हम आपको डिटेल में बताएँगे। अब बात करते हैं भाग 17। भाग 17, भाग 17 भी मोस्ट इंपोर्टेंट है, जो कि हमारी राजभाषा से संबंधित है। भाग 17 भी राजभाषा से संबंधित है। और भाग 17 में कौन सा अनुच्छेद आता है? 342 पे ये खत्म हुआ तो भाग 17 में आएगा 343 से लेकर 351 तक। ठीक है, एक बार मैं आपको रिवाइज करा देता हूं, देखते हैं। भाग 14 में हमने क्या पढ़ा? भाग 14 में संघ तथा राज्यों के अधीन सेवाएं, जैसे कि यूपीएससी। ठीक है, भाग 14 क्या है? अधिकरण अनुच्छेद इसका ये लिखा हुआ है। भाग 15, भाग 15 हमारा मोस्ट इंपोर्टेंट निर्वाचन। ठीक है, अनुच्छेद 324 मोस्ट, मोस्ट इंपोर्टेंट से 329 क्या तक। ठीक है, भाग 16 में क्या है? भाग 16 में कुछ वर्गों के लिए विशेष उप-, उपबंध है, जो कि आर्टिकल 330 से 342 तक दिए गए हैं। ठीक है, फिर आता है भाग 17। भाग 17 मोस्ट इंपोर्टेंट, जो कि राजभाषा से संबंधित है और इसका अनुच्छेद मोस्ट इंपोर्टेंट 343। भाग 17 तक कंप्लीट हो चुके हैं। ठीक है, अब हमारे भाग 17 कंप्लीट हो चुके हैं। अब हम पढ़ते हैं भाग 18। 18, 19, 20, 21, 22, फिर खेल खत्म। अब पढ़ते हैं हम भाग 18, जो कि बहुत बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों। भाग 18, भाग 18 में क्या है हमारे? आपात उपबंध। भाग 18 में क्या है हमारे? आपात उपबंध, जो कि मोस्ट इंपोर्टेंट है। आपात उपबंध के अनुच्छेद हमारे कहाँ से कहाँ तक है? 352 से 360 तक। ठीक है, भाग 18 में आपात उपबंध अनुच्छेद 352 से 360 तक। अब देखते हैं भाग 19। लेकिन भाग 18 को बहुत अच्छे से पढ़ लेना। भाग 18 में राष्ट्रपति वो आपातकाल के बारे में बताया गया है, इसको बहुत अच्छे से डिटेल में बताऊंगा। ठीक है, अब पढ़ते हैं हम भाग 19। भाग 19 में क्या दिया गया है? विविध। इसके बारे में भी हम जब भाग 19 पर पहुंचेंगे तो डिटेल से इसके बारे में पढ़ेंगे। अब देखते हैं हम भाग 20।
भाग 20 मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट, जहां से 100% प्रश्न पूछा ही जाता है, संविधान संशोधन। संशोधन तीन सौ बावन से 360 तक हो गया था, और भाग 19 जो कि विविध है ये 361 से चलेगा, 361 से 367 तक, और संविधान संशोधन अनुच्छेद 368। ठीक है, संविधान संशोधन की प्रक्रिया हमने कहाँ से ली है ये मैंने आपको बताया था कल, तो इसका जवाब आप मुझे कमेंट बॉक्स में देंगे। ठीक है, अब देखते हैं भाग 21। भाग 21 में क्या है? भाग 21 में हमारे अस्थायी संक्रमण कालीन तथा विशेष उपबंध, ये तीन सौ अड़सठ पे खत्म हो गया था, तो ये कहाँ से शुरू होगा? थ्री सिक्सटी नाइन से लेके थ्री नाइन्टी टू। ठीक है, भाग 18, भाग 19, भाग 20, भाग 21। अब बचता कौन सा है आपका? भाग 22। भाग 22 भी चलो देख ही लेते हैं। भाग 22 में क्या है? भाग 22 में संविधान के बारे में दिया गया है, इसका संक्षिप्त नाम, प्रारंभ, हिंदी में प्राधिकृत पाठ और निरसन। भाग 22 ज़्यादा खास नहीं है, लेकिन जब भाग 22 पे हम पहुंचेंगे तो हम इस, आपको इसके बारे में भी डिटेल से बता देंगे। और अभी ये मत समझो कि भाग 22 पूरे हो चुके हैं तो वीडियो ख़त्म हो गई है। अभी जो इन 22 भागों का निचोड़ है मैं आपको उसके बारे में बताऊंगा। ठीक है, आइए देखते हैं। भाग 22 तक हमारे कंप्लीट हो चुके हैं, लेकिन अब हम इन 22 भाग का निचोड़ देखते हैं क्या होता है। ठीक है, जब हमारा संविधान बना, यानी कि मूल संविधान, मूल संविधान में कितने भाग थे, कितने अनुच्छेद थे और कितनी अनुसूचियां थी। ठीक है, और बात करते हैं वर्तमान की कि वर्तमान में कितने कितने हैं। ठीक है, अब देखते हैं मूल संविधान में हमारे 22 भाग थे। ठीक है, जो कि वर्तमान में कितने हो गए? 25। मूल संविधान में हमारे तीन सौ पिचानवे अनुच्छेद थे और वर्तमान में हमारे अनुच्छेद कितने हैं? 448 लगभग।
अनुसूची मैंने आपको पढ़ाई थी, अनुसूची आपको पता होगी कि मूल संविधान में कितनी थी और वर्तमान में कितनी है। तो अनुसूची मूल संविधान में कितनी थी? आठ, और वर्तमान में कितनी है? बारह। तो ये आपका टॉपिक फिनिश। अनु भाग एक से लेके भाग बाईस तक मैंने आपको बता दिया है सीरियल वाइज कौन कौन से भाग हैं, किस भाग के अंदर क्या है। अब हमारा कल का जो कार्य होगा महत्वपूर्ण, वो क्या होगा? प्रत्येक भाग को डिटेल से पढ़ना, समझना, याद करना क्लास के अंदर ही। तो कल हम भाग एक के बारे में चर्चा करेंगे। तो आपके, आपको आज <clears throat> सारे के सारे भाग पढ़ने हैं सीरियल वाइज, किस भाग में क्या है, फिर उस भाग के अंदर जो भी है वो मैं आपको डिटेल से बताऊंगा। कल हम भाग एक पढ़ेंगे। ठीक है दोस्तों, आशा करता हूं आप सभी को समझ आई होगी। ओके दोस्तों, आज का मोटिवेशन जो मैं आपको देना भूल गया था वो मैं आपको अब बताता हूँ कि हमारा आज का मोटिवेशन क्या है, जो कि हमें बाईस भाग बढ़ने के बाद याद आया। ठीक है, मोटिवेशन ये आज का हमारा, उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती। उम्र थका नहीं सकती, ठोकरें गिरा नहीं सकती, अगर जिद हो जीतने की, अगर जिद हो जीतने की तो हार भी हमें हरा नहीं सकती, तो हार भी हमें हरा नहीं सकती। लर्निंग विद AAA में धन्यवाद।